तो दोस्तों आज हम मौजूद हैं उत्तराखंड में गड़प्पू जंगल में। तो यहाँ आने का मकसद है दोस्तों, जब हमने ये अपना चैनल बनाया था anokhe manzar, तो उस समय जब हमने शुरू शुरू में चैनल बनाया था तो उस समय ये चैनल पे लगभग ये मान के चलिए कि सौ या एक सौ बीस सब्सक्राइब होंगे। उस समय हम यहाँ आप देख रहे हो जंगल में जहाँ हम खड़े हैं, तो यहाँ एक mazar है हज़रत अकंदुम शाह पीर बाबा का। मैं यहाँ आया था जब सौ लगभग सौ सब्सक्राइब होंगे, तो मैंने यहाँ आकर के हज़रत से दुआ मांगी थी कि हज़रत आपकी दुआ से ऊपर वाले के करम से अगर मेरा चैनल सही सलामत चल गया और अच्छे सब्सक्राइब हुए, तो समथिंग एक साल हो चुका है मेरे चैनल को। तो उस एक साल में आज कम से कम ये साठ हज़ार से ऊपर सब्सक्राइब मेरे हो चुके हैं। तो मैंने जब बोला था कि जब मेरा चैनल अच्छा चलेगा तो मैं यहाँ आकर मतलब एक आ, कुछ biryani टाइप की बना करके उन लोगों को खिलवाऊंगा। तो गाइस बहुत खुशी का दिन है, आज वो दिन आ चुका है। साठ हज़ार सब्सक्राइब मेरे हो चुके हैं और मैंने सोचा कि मैं यहाँ जा कर के जो मैंने बोला था mazar पे वो मैं उसे पूरा करूँगा। देखिए मैंने ये गाड़ी यहाँ खड़ी कर दी अपनी, और ये मैंने गाड़ी भी अभी कुछ दिन पहले ली है, यानी दो तीन दिन पहले गाड़ी ली है और ब्रेजा गाड़ी है। दिख, दिखाता हूँ मैं आपको, आइए। ये देखिए मेरी गाड़ी ब्रेजा, ये मैंने अभी निकाली है, न्यू गाड़ी निकाली है मैंने साठ हजार सब्सक्राइब पे ये मैंने निकाली है गाड़ी ब्रेजा। और मैं इस गाड़ी से अपनी फैमिली के साथ यहाँ गड़प्पू जंगल में हजरत अकंदुम शाह पीर बाबा की mazar पे आज पहुंचने वाला हूँ और वहां जाकर के यानी कि पतीला बनाऊंगा और तकसीम करूंगा। दोस्तों बहुत खुशी का दिन है, साठ हजार सब्सक्राइब मेरे हो चुके हैं। और देखिए ये मेरे सब फैमिलीज खड़ी हैं, ये देखिए सब, इसमें एक मेरी भाभी साहब हैं, मेरी भतीजियां हैं और मेरी मिसेज हैं और ये मेरे बच्चे, ये देखिए ये सब, ये ये मेरा भतीजा आलम और ये आजम और ये मेरा छोटा बेटा आज़ाद मेहरबान। हम सब फैमिली के साथ यहाँ पर आए हैं और यहाँ सामने mazar पे पहुँचते हैं। उस वक्त मैं आया था तो ये रास्ता बिल्कुल सही था, अंदर गाड़ी जा सकती थी, लेकिन आज जब हम आए हैं तो यहाँ पर कोई काम वगैरह चल रहा है जिससे गाड़ी अंदर जा नहीं सकती। तो गाइस हमने गाड़ी यहाँ खड़ी कर दी है, ये देखिए गाड़ी यहाँ खड़ी करके अब हम यहाँ से सामान उठा करके सारा अपना, और यहाँ पर कुछ हमारे पास बाइक्स भी हैं, देखिए ये खड़ी है बाइकें दो, इन बाइकों के द्वारा ये सामान मैं अंदर पहुंचाऊंगा mazar शरीफ पे, क्योंकि मकसद है पतीला बनाना और तकसीम करना। और मैं चलता हूं आगे और पतीला बनाते हैं और आपको पूरा अपना ये आज का ब्लॉग मैं आपको पूरा दिखाऊंगा तफसील से। उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगा और ये वीडियो मेरी आप लास्ट तक जरूर देखें। तो चलते हैं दोस्तों आगे पैदल। चलो भाई चलो, देर मत करो। ये देखिए दो, दोस्तों हमारा सामान रखा है जो हम पतीला बनाने वाले हैं अंदर। ये सब सामान, मतलब चाहत तो हमारी यही थी कि हम गाड़ी से अंदर तक जाएं, लेकिन जब रास्ते में प्रॉब्लम आई तो अब ये पैदल लेके जाना पड़ेगा। चलो तो दोस्तों आ चुके हैं हम हज़रत अकंदुम शाह पीर बाबा साहब के mazar पे और आपको मैं दिखाऊं, देखिए आपने मेरे ब्लॉग में या मेरे anokhe manzar में भी आपने देखा होगा ये mazar शरीफ। मैं यहाँ पे जब आया था तो मैंने जैसे कि आपको बताया कि यहाँ पर जब मैं आया था तो सौ या सवा सौ सब्सक्राइब, मुझे ध्यान नहीं है इतना, क्योंकि दूसरा या तीसरी वीडियो हमारी ये थी चैनल की जब हमने बनाई, जब चैनल स्टार्ट किया हमने तो दूसरी या तीसरी वीडियो ये हमारे चैनल में मौजूद थी। आपने देखा होगा, आप अब भी देख सकते हैं कि मैं यहीं पे mazar पे सबसे पहले मैं यहाँ आया था और मैं हज़रत से दुआ करके, दुआ मांग करके मैं यहाँ से गया था कि अगर मेरा चैनल ये तरक्की करता है, ये मुझे इसमें कामयाबी मिलती है तो मैं यहाँ ज़रूर आऊँगा दूसरी बार और यहाँ मैं पतीला बनाऊँगा, biryani बनाऊँगा और यहाँ तकसीम करूँगा।
और मैं आज वो खुशी का दिन आ चुका है क्योंकि साठ हज़ार सब्सक्राइब से ज़्यादा मेरे आज हो चुके हैं। दोस्तों, आप लोगों के सहयोग से और आप लोगों के प्यार से मैं आज इस मुकाम तक थोड़ा बहुत पहुंच चुका हूं। ऊपर वाले के करम से मुझे और तरक्की मिलेगी क्योंकि आप लोगों का साथ मेरे साथ है। तो दोस्तों, आज हम बनाते हैं हज़रत अकंदुम शाह पीर बाबा की दरगाह पे मौजूद है और हम यहाँ बनाते हैं आज पतीला और देखते हैं वो पतीला बनाते हुए भी हम आपको दिखाएंगे। दोस्तों, सबसे पहले चलते हैं हज़रत की दरगाह पर और उन्हें सलाम करने के लिए वहाँ हम पहुँचते हैं। तो आइए दोस्तों, चलते हैं वहीं। ये देख सकते हैं जो हमने पहले वीडियो में हम यहाँ पर आए थे इस दरगाह पर, ये देखिए सामने हज़रत का मुकाम है।